ये समय नागरिक होने के इम्तहान का समय है। नागरिकता को फिर से समझने का समय है और उसके लिए लड़ने का समय है। ये जानते हुए कि इस समय में नागरिकता पर चौतरफा हमला हो रहा है और सत्ता की निगरानी और नियंत्रण बढ़ता जा रहा है, एक व्यक्ति और एक समूह के तौर पर जो इस हमले को खुद को बचा लेगा और इस लड़ाई में मांच लेगा, वही नागरिक भविष्य को बेहतर समाज और सरकार की बुनियाद रखेगा। दुनिया ऐसे नागरिकों के जिद से भरी हुई है। नागरिक होने और सूचना पर उसके अधिकारी होने की लड़ाई थोड़ी मुश्किल जरूर हो गई है, मगर असंभव नहीं है। नागरिकता के लिए जरूरी है कि सूचनाओं की स्वतंत्रता और प्रामाणिकता हो। आज स्टेट सत्ता का Media और उसके बिजनेस का पूरा कंट्रोल हो चुका है स्टेट का। Media पर कंट्रोल का मतलब है आपकी नागरिकता का दायरा छोटा होना। Media अब सर्वेलांस स्टेट का पार्ट है जो निगरानी करता है। अब वो फोर्थ स्टेट नहीं है बल्कि फर्स्ट स्टेट है। प्राइवेट Media और गवर्नमेंट Media का अंतर पूरी तरह से मिट गया है। इसका काम ओपिनियन को डाइवर्सिफाई करने, करना नहीं है बल्कि कंट्रोल करना है। ऐसा भारत और दुनिया के कई देशों में हो रहा है। न्यूज़ चैनलों के डिबेट की भाषा लगातार लोगों को उसके अपने राष्ट्रवाद की परिभाषा से बाहर निकालने का मौका खोजते रहती है। इतिहास और सामूहिक स्मृतियों को हटाकर उनकी जगह एक पार्टी का राष्ट्र और इतिहास लोगों पर थोपा जा रहा है। Media की भाषा में दो तरह के नागरिक हो गए हैं, एक नेशनल है और एक एंटी नेशनल है। एंटी नेशनल वह है जो सवाल करता है, असहमत, असहमति रखता है। असहमति लोकतंत्र और नागरिकता की आत्मा है। उस आत्मा पर रोज हमले होते हैं। जब नागरिकता खतरे में हो या उसका मतलब ही बदल दिया जाए, तब उस नागरिकता, तब उस नागरिक की पत्रकारिता कैसी होगी? तब सिटीजन journalism उस माहौल में कैसा होगा? नागरिक तो दोनों हैं, जो खुद को नेशनल कहता है और जो एंटी नेशनल कहा जा रहा है वो भी तो नागरिक है। दुनिया के कई देश, कई देशों में यह स्टेट सिस्टम जिसमें न्यायपालिका भी है और लोगों के बीच लेजिटिमाइज हो चुका है ये नया सिस्टम। फिर भी हम कश्मीर और हांगकांग के उदाहरण से समझ सकते हैं कि लोगों के बीच लोकतंत्र और नागरिकता की क्लासिक समझ अभी भी बची हुई है और उसके लिए वो संघर्ष कर रहे हैं। आखिर क्यों हांगकांग के लोकतंत्र, हांगकांग में लोकतंत्र के लिए लड़ने वाले लाखों लोगों का सोशल मीडिया पर पर भरोसा नहीं रहा? उन्होंने उस भाषा पर भी विश्वास नहीं किया जिसे सरकारें जानती हैं, जो मुख्य मीडिया की, मुख्य धारा की मीडिया की भाषा है। इसलिए उन्होंने अपनी नई भाषा गढ़ी और उसमें आंदोलन की रणनीति को कम्युनिकेट किया। यह नागरिक होने की रचनात्मक लड़ाई है जो हांगकांग ने लड़ी। हांगकांग के नागरिक अपने अधिकारों को बचाने के लिए उन जगहों के समानांतर, मुख्य धारा के मीडिया के समानांतर नई जगहें पैदा कर रहे हैं, जहां लाखों लोग नए तरीके से बात कर रहे हैं, नए तरीके से लड़ रहे हैं, पल भर में जमा होते हैं, कोई हिंसा नहीं करते हैं। अपना ऐप बना लिया है और मेट्रो के इलेक्ट्रॉनिक कार्ड खरीदने की रणनीति अपनी बदल ली है, फोन के सिम कार्ड का इस्तेमाल बदल लिया है, कंट्रोल के इन सामानों को नागरिकों ने कबाड़ में बदल दिया है। यह प्रोसेस बता रहा है कि स्टेट ने नागरिकता की लड़ाई अभी पूरी तरह से नहीं जीती है। हांगकांग के लोग सूचना संसार के आधिकारिक नेटवर्क से खुद ही अलग हो गए और अपनी लड़ाई जीत गए। कश्मीर में दूसरी कहानी है। वहां कई दिनों के लिए सूचना तंत्र को ही बंद कर दिया गया। एक करोड़ से अधिक की आबादी, फोन आबादी को सरकार ने सूचना संसार से ही अलग कर दिया। इंटरनेट शटडाउन हो गया, मोबाइल फोन बंद हो गए। सरकार के अधिकारी प्रेस का काम करने लगे और प्रेस के लोग सरकार का काम करने लगे। क्या आप बगैर कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन के सिटीजन की कल्पना कर सकते हैं? वो बेचैनियां क्या होती होंगी जब अखबार पहुंचना बंद हो जाए, जब आप किसी से बोल ना पाएं, अपना हाल दूसरे का ना बता पाएं, दूसरे से या ना जान पाएं। क्या होगा जब मीडिया, जिसका काम सूचनाएं एकत्र करना है, सूचना के तमाम नेटवर्क अचानक बंद कर दिए जाएं, तब क्या होगा? और मीडिया उसका समर्थन करने लगे कि ये जो हो रहा है वो सही हो रहा है, और वो उस सिटीजन के भी खिलाफ हो जाए जो अपने स्तर पर सूचना ला रहा है या सिटीजन journalism कर रहा है। जब मेन स्ट्रीम मीडिया journalism नहीं कर रहा है तो ऐसी परिस्थिति में सिटीजन journalism कैसे कर सकता है? यह उतना ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि भारत के पड़ोसी देश प्रेस की स्वतंत्रता के मामले में निचले पायदान पर हैं। पाकिस्तान, चीन, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार और भारत, नीचे की रैंकिंग में ये सब पड़ोसी हैं। पाकिस्तान में एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी है जो अपने न्यूज़ चैनलों को जिसमें निर्देश दे निर्देश देता है कि कश्मीर पे किस तरह से प्रोपेगेंडा करना है भारत के खिलाफ, कैसे रिपोर्टिंग करनी है। इसे वैसे तो सरकारी भाषा में सलाह, एडवाइस कहा गया है, मगर होता यह है कि ये निर्देश है। इसमें बताया जा रहा है कि कैसे 15 अगस्त के दिन दिन स्क्रीन को खाली रखना है ताकि वो कश्मीर के समर्थन में काला दिवस मना सके पाकिस्तान, जिसकी समस्या का एक बड़ा कारण खुद वह भी है, फिजूल की बे बेएतबारी। मैं दोहराना चाहता हूं, फिजूल की बेएतबारी जहालत और बुजदिली की निशानी है। गांधी जी ने कहा है 1 जनवरी 1948 को। दूसरी तरफ जब कश्मीर टाइम्स की अनुराधा भसीन भारत की सुप्रीम कोर्ट जाती हैं तो उनके पीछे प्रेस काउंसिल ऑफ India भी चला जाता है। यह कहने कि कश्मीर घाटी में Media पर लगे बैन का वो समर्थन करता है, मेरी राय में प्रेस काउंसिल ऑफ India और पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी का दफ्तर एक ही बिल्डिंग में होना चाहिए। इस बात पर लड़ाई हो सकती है कि प्रथम तल पर किसका दफ्तर होगा और द्वितीय तल पर किसका दफ्तर होगा। अच्छी बात यह रही कि प्रेस काउंसिल ऑफ India ने अपनी राय बदल ली। गनीमत है कि एडिटर्स गिल्ड ऑफ India ने कश्मीर में Media पर लगी रोक की निंदा की थी और प्रेस काउंसिल ऑफ India की भी बहुत आलोचना की कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। दोनों देशों के नागरिकों को सोचना होगा कि लोकतंत्र मजाक नहीं है, वो एक सीरियस बिजनेस है। क्या वो बगैर सूचनाओं के, सही सूचनाओं के अपने देश के भीतर और दुनिया के किसी दूसरे देश के साथ संवाद कायम कर सकते हैं, और करेंगे भी तो क्या उसमें वो विश्वसनीयता रहेगी जिसके लिए वो चाहते हैं कि माहौल अच्छा हो। होली नहीं है कि इधर से एक गुब्बारा मारा और उधर से पानी में रंग डालकर पानी ज़्यादा भर के रंग के नाम पर गुब्बारा मार दिया। वैसे भारत के न्यूज़ चैनल आजकल परमाणु हमले के समय बचने की तैयारी का लेक्चर भी दे रहे हैं, तो अपना तौलिया भिंगा कर रखिएगा और घर में बेसमेंट बनवा लीजिए, भले छत ना हो, क्योंकि आपके न्यूज़ चैनल हिंदुस्तान के परमाणु हमलों की हमले की तैयारी सिखा रहे हैं बचने की। आप हंसे नहीं, वो अपना काम सीरियसली कर रहे हैं।